Hello guys, welcome back to AsaanHai with Aditya channel. Here we learn basic English in a different format. आज के वीडियो में मैं फिर से वही चीज़ करने वाला हूँ जो बार बार समस्या आ रही है और उसके पीछे की सारी कहानी मैं आपको बताने वाला हूँ। इस चैनल का नाम लगातार बदलता रहा है, जिसकी वजह से आप लोगों को दिक्कत हो रही है लाइन वाइज वीडियोस देखने में, उनको ढूँढने में आपको थोड़ी बहुत दिक्कत हो रही है। तो उसका समाधान मैं इस वीडियो में करने जा रहा हूँ। तो अगर आपकी ये समस्या है तो इस वीडियो को लास्ट तक देखकर सभी चीज़ों को समझ सकते हैं। ये चैनल आपको बेसिक इंग्लिश, बेसिक मैथ और बेसिक हिंदी सिखाने का काम करता है। बेसिक हिंदी के लिए हमारा अलग से चैनल है जिसका नाम यूट्यूब AMT classes है। आज हम इंग्लिश के बारे में जानेंगे, इंग्लिश की बेसिक थिंग के छोटी छोटी चीज़ों के बारे में। इस चैनल पर जो वीडियो अपलोड है उसके बारे में मैं आपको शुरू से लास्ट तक बताने वाला हूँ। और यूट्यूब पर सिंपली आपको सर्च करना है AsaanHai. अगर आप AsaanHai With Aditya लिखेंगे तब भी वीडियो आ जाएगी, और नहीं अगर सिर्फ आप AsaanHai लिखेंगे तब भी वीडियो आ जाएगी। सबसे पहले यूट्यूब पर AsaanHai सर्च करके आप हमारे चैनल तक पहुँच सकते हैं। अब जैसे आप आपके सामने AsaanHai With Aditya चैनल आ गया, जो वेरीफाइड चैनल है यूट्यूब के द्वारा। अब इसको आपको खोलना है सबसे पहले, ठीक। अब ये वीडियो का इंट्रो वीडियो आएगा जिसे मैं म्यूट कर देता हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, ये देखिए ये वीडियोज़ है। वीडियोज़ में आज तक जितनी भी हमने 300 के करीबन वीडियोज़ बनाई हैं वो सारी वीडियोज़ आपको आ जाएंगी जो हमने लाइन वाइज लगाई हुई है। अगर आप वीडियोज़ में जाएंगे, जैसे जैसे पुराने पुराने आप वीडियोज़ में जाते रहेंगे वैसे वैसे आपको वीडियोज़ मिलती रहेगी। लेकिन आपको क्या करना है, आपको जाना है प्लेलिस्ट में, ठीक है। प्लेलिस्ट में सभी वीडियोज़ लाइन वाइज है। अब आप लोगों को समस्या क्यों आती है, ये मेरा पहला यूट्यूब चैनल है। जब मैं यूट्यूब पर आया था तो मुझे यूट्यूब की वीडियोस बनानी, प्लेलिस्ट बनाना या यूट्यूब के बारे में इतना कुछ पता नहीं था। और ये सन था 2016-17 का। तो 2016-17 में यूट्यूब के बारे में इतना कुछ पता नहीं था, मुझे भी नहीं पता था। तो उस टाइम क्या था कि प्रॉब्लम थी कि मैंने इस चैनल के कई सारे नाम रखे थे और नाम बदल बदल के वीडियोज़ बनाई थी। तो सबसे पहले इस चैनल का नाम था पॉजिटिव वाइब्स, जो कि कुछ ही दिनों तक रहा था। जब 100-150 सब्सक्राइबर हुए थे तो इसका नाम पॉजिटिव वाइब्स था। उसके बाद इसका लर्निंग पॉइंट नाम हो गया था। लर्निंग पॉइंट के नाम से हमने इस चैनल को चलाया था। फिर एक हज़ार, दो तीन हज़ार सब्सक्राइबर जब पूरे हो गए थे, फिर उसका नाम हमने लर्निंग पॉइंट से बदलकर AsaanHai रख दिया था। इसीलिए आपको जो हमारी पॉपुलर वीडियोज़ है वो लर्निंग पॉइंट के नाम से अपलोड है, और जितनी भी लिस्ट हमारी अपलोड थी वो लर्निंग पॉइंट के नाम से थी। लेकिन जब 3-4 हज़ार सब्सक्राइबर पूरे हो गए तो थोड़ा यूट्यूब के बारे में समझ में आया था, तब लर्निंग पॉइंट से दूसरा चैनल था, इसीलिए हमने उसका नाम चेंज करके AsaanHai कर दिया था। AsaanHai में डबल ए नहीं, हमने सिंगल ए करा था, क्योंकि डबल ए के नाम से कोई दूसरा चैनल था। तो उसका नाम क्या रखा था हमने, AsaanHai रखा था। फिर बहुत लोग प्रॉब्लम बता रहे थे, सर आपका चैनल नहीं मिलता, चैनल नहीं मिलता। तो हमने फिर क्या कराया था, AsaanHai के साथ विथ आदित्य भी जोड़ दिया था। तो आज की डेट में इस चैनल का नाम AsaanHai With Aditya है। AsaanHai बहुत पुराना नाम है इसका, काफ़ी लगभग 3-4 सालों से AsaanHai ही नाम है। तो ये नाम की वजह से आपको प्रॉब्लम आ रही होगी, वीडियोज़ नहीं मिल रही होगी। तो ये चीज़ तो चलिए अब छोड़िए, अब ये पुरानी बात है। अब यूट्यूब बहुत ग्रो कर चुका है और इसके जो व्यूअर्स हैं वो भी बहुत ग्रो कर चुके हैं। अब प्लेलिस्ट में जाके आपको सारी वीडियोज़ लाइन वाइज मिल जाएगी। मैं बार बार आपसे कहता रहता हूँ, ये बेसिक इंग्लिश की 97 वीडियोज़ हैं, ये देख रहे हैं आप, ये हाथ देख रहे होंगे यहाँ पर 97 वीडियोज़ हैं, ये आपको सबसे पहले देखनी है। मैं सारी चीज़ों को ये बारह खड़ी कैसे सीखें इंग्लिश से हिंदी में बनाने के लिए वो आप देख सकते हैं। इंग्लिश इंग्लिश हिंदी के साथ कैसे सीखें, जैसे नल नल कैसे लिखना है, अब घर चल इंग्लिश में कैसे लिखना है, ये सब सीखना है तो ये लिस्ट आप देख सकते हैं। ये बेसिक इंग्लिश के अभी तक जो हमारी सबसे अच्छी वीडियोज़ हैं उसमें से संतानवे वीडियो मैंने आप लोगों के लिए छान कर रखी है। फिर ऑक्सिलरी वर्ब होते हैं, ठीक है, इंग्लिश इंग्लिश में ऑक्सिलरी वर्ब होते हैं, वो क्या होते हैं उनका एक्सप्लेनेशन वीडियो बनाया हुआ है। फिर बेसिक मैथ की हमने सौ अट्ठारह वीडियो अपलोड कर दी है, आप जाके उन्हें देख सकते हैं। ये बेसिक मैथ की वीडियो है जो इस सीरीज़ में, अगर आप शुरुआत देखिए प्लेलिस्ट का क्या फ़ायदा होता है, प्लेलिस्ट में सभी वीडियोस लाइन वाइज मिल जाती हैं एक से जुड़ी हुई। अगर आप वीडियोस को ढूंढते रहेंगे तो वीडियोस शायद लाइन वाइज ना मिल पाए, लेकिन अगर आप प्लेलिस्ट में जाएंगे तो सभी चीज़ें आपको लाइन वाइज मिल जाएगी। और ये प्लेलिस्ट बनाने में टाइम लगता है, एफर्ट लगते हैं। हम लोग आपके लिए प्लेलिस्ट बनाकर क्यों रखते हैं, ताकि आपको आसानी से सभी वीडियोस मिल जाएं। अगर आपको वीडियोस नहीं मिल रही हैं तो थोड़ी बहुत मेहनत आपको भी करनी पड़ेगी, थोड़ा बहुत एफर्ट आपको भी लगाना पड़ेगा। हम भी हर चीज़ एफर्ट के साथ ही करते हैं, तभी इतना काम कर पाते हैं। ये बेसिक ग्रामर की हमने सात वीडियोस बनाई हुई है, डिफरेंस बिटवीन की सीरीज़ बनाई हुई है जिसमें वर्ड के बीच में डिफरेंस बताते हैं। फॉर्म्स ऑफ फॉर्म्स ऑफ वर्ब, बच्चों को बहुत दिक्कत होती है वर्ब की फॉर्म्स को लेके, उसकी भी हमने सात वीडियो बनाई हुई है। इंग्लिश स्पोकन सीरीज़ की सात वीडियो बनाई हुई है। अंग्रेजी पढ़ना व समझना सीखे, इंग्लिश रीडिंग की वीडियोज़ हमने बनाई हुई है नौ वीडियो। फिर साउंड जो छोटे बच्चे पढ़ते हैं, मेरा शुरुआती तरीका जो पढ़ाने का है वो ये है कि जैसे एक छोटे बच्चे को स्कूल में पढ़ाया जाता है, अगर वो इंग्लिश पढ़ पाता है, समझ पाता है, लिख पाता है, कर पाता है, तो वही तरीका हम जो 18 साल से बड़े लोग हैं जिन्होंने अपने समय में पढ़ाई नहीं करी वो लोग भी पढ़ सकें। तो उस तरह से ये मैंने पूरी सीरीज़ बनाई हुई है, sound for KG student, KG student के हिसाब से चीज़ें। ये इंग्लिश वीडियो है जो हिंदी में आपको पढ़ाती है इंग्लिश, और बहुत ही बेसिक बेसिक चीज़ें हैं इस पूरी सीरीज़ में, तो इसको भी फॉलो कर सकते हैं। बहुत लोग कहते हैं सर हमें एक वीडियो मिल जाती है दूसरी नहीं मिलती, तो मैंने उनसे ये सवाल पूछा, अगर मान लो आपको एक वीडियो आसानी की मिलती है तो आप उसी वीडियो में जो सिखाया जा रहा है उस चीज़ को सीख लीजिए, फिर अगली जो आपको वीडियो मिल रही है उस चीज़ को सीख लीजिए, फिर उसकी अगली वीडियो आप सीख लीजिए। धीरे धीरे जब आप अपने आप सीखते जाएंगे सीखते जाएंगे तो सारी समझ आपकी अप, अपने आप बढ़ती रहेगी। अगर आप वीडियो देख रहे हैं और उसको कर नहीं रहे हैं तो वो चीज़ भी आपको समझ नहीं आएगी। जो चीज़ आपके सामने आ रही है उस चीज़ को सीखिए और उसका अच्छे से अभ्यास कीजिए। फिर हैज़ have had में बहुत दिक्कत होती है, इसके तीन अलग वीडियो है। बेसिक इंग्लिश की सीरीज़ जो लाइन वाइज शुरुआती लेवल पे मैंने बनाई थी लर्निंग पॉइंट के नाम से, वो सारी बत्तीस वीडियो आपको यहाँ पर मिल जाएगी। ये बत्तीस वीडियो है जो लाइन वाइज हमने बनाई हुई थी। ये वही लिस्ट है जो ऊपर 97 वीडियोज़ की थी, ठीक है। फिर ट्रांसलेशन की सीरीज़ की इक्कीस वीडियो बनाई थी। फिर डिफ़िकल्ट वर्ड्स अल्फ़ाबेटिकल, बहुत बच्चों की गलतियां होती हैं जब बच्चे लिखने बैठते हैं, पढ़ने बैठते हैं तो एक्सीडेंट, एडमायर, एडिशनल, अकाउंटेंट, ये सब वर्ड नहीं लिख पाते हैं, नहीं कर पाते हैं। तो इसी तरह के डिफ़िकल्ट वर्ड की ए टू जेड तक मैंने सीरीज़ बनाई थी। उस उस सीरीज़ से मुझे बहुत सक्सेस मिली थी, बहुत लोगों ने वो सीरीज़ पसंद की थी। तो वो ये सीरीज़ है, आप इसको देख सकते हैं।
ठीक। उसके बाद डब्ल्यू एच फैमिली में बच्चों को बहुत दिक्कत होती है, व्हाट क्या है, हु क्या है, विच क्या है, वेयर क्या है, व्हेन क्या है, वाई क्या है, ये हाउ क्या है, ये सब कैसे यूज़ किए जाते हैं। इसके लिए अलग से ट्रांसलेशन की सीरीज़ के हिसाब से मैंने ये चीज़ आपको बताई थी। इंग्लिश स्पीकिंग शॉर्ट्स बनाए थे कि इंग्लिश स्पीकिंग की घर डेली यूज सेंटेंसेज आप कैसे कर सकते हैं। फिर इंग्लिश रीडिंग में बहुत दिक्कत होती है, किसी को कुछ नहीं आता, थोड़ी बहुत हिंदी आती है, तो वो इंग्लिश पढ़ना कैसे सीखेगा, मैसेजेस लिखना कैसे सीखेगा, उसके लिए हमने ये वीडियोज़ बना रखी हैं जो कि आठ वीडियोज़ हैं। उसके बाद वर्ड मीनिंग की सीरीज़ हमने बना रखी है, वर्ड मीनिंग की दस, अभी तो ज़्यादा ही पंद्रह सोलह वीडियो हो चुकी है, लेकिन इस लिस्ट में दस वीडियो आप लोगों के सामने है। तो ये सभी चीज़ें हमारे चैनल पर हुई है अभी तक। ये सभी चीज़ें बेसिक लेवल के बच्चों के लिए है जिनको इंग्लिश पहले से कुछ नहीं आता और बहुत जूझते हैं। अगर आप कहीं भी इंग्लिश सीखने जाते हैं कहीं भी, तो ये सब बेसिक चीज़ें आपको नहीं कराई जाती हैं वहाँ पर। इसीलिए मैंने ये चैनल बनाया और यहाँ पर सिर्फ बेसिक चीज़ें बताई। अगर ये चीज़ें आपकी मजबूत है तो आप इसके बाद कहीं पर जाकर किसी टीचर से जाकर कंसल्ट कर कर उससे और अगले लेवल की चीज़ें कर सकते हैं। लेकिन ये बेसिक लेवल की चीज़ें किसी टीचर को भी कराना थोड़ा मुश्किल होता है, क्योंकि ये टाइम टेकिंग होता है और जो बेसिक लर्नर्स वहाँ पे सीखने आते हैं उनको अलग से ये सब चीज़ें नहीं सिखाई जाती, क्योंकि इंग्लिश सीखने अगर कोई कोचिंग में जाता है तो उसको थोड़ी बहुत इंग्लिश पहले से आनी चाहिए। वो जो थोड़ी बहुत इंग्लिश होती है वही चीज़ ये है। इन चीज़ों को आप फॉलो करिए, अच्छे से सब चीज़ों को करिए, तो बेसिक लेवल पर आप बहुत अच्छे हो जाएंगे। और गवर्नमेंट स्कूल के जो बच्चे होते हैं उनकी ये सब बहुत प्रॉब्लम होती है। मुझे पता है, काफ़ी सालों की मेहनत के बाद मैंने इन सभी वीडियोस को बनाए हैं। बहुत वीडियो क्वालिटी मैं मानता हूँ कि अच्छी नहीं है, मैं जिस समय मेरे पास जो चीज़ अवेलेबल हो पाई मैंने उसके हिसाब से आप लोगों के लिए वीडियोस दी, और उसी तरह आप लोगों ने भी कॉपी पर चीज़ों को भी मेरी वीडियोस को बहुत पसंद किया है और बहुत अच्छे से अपना प्यार दिया है। तो मेरा सिर्फ एकमात्र लक्ष्य है कि बेसिक इंग्लिश से आप लोगों को सिखाना, कराना, बेसिक कॉन्सेप्ट्स बताना। तो अगर आप बेसिक इंग्लिश में इंटरेस्टेड हैं तो आप इन वीडियोस को देख सकते हैं। सभी वीडियोस फ्री ऑफ कॉस्ट है। इनके लिए ऑनलाइन क्लासेस कोई नहीं है। बहुत लोग कहते हैं सर हमारी ऑनलाइन क्लासेस ले लीजिए, तो ऑनलाइन क्लासेस अगर लेनी होती तो ये सब चीज़ें मैं यहाँ पर नहीं डालता। तो इन सब चीज़ों के लिए ऑनलाइन क्लासेस नहीं है। और इंग्लिश एक बहुत वास्ट सब्जेक्ट है, बहुत बड़ा सब्जेक्ट है, बहुत कुछ है इसमें करने को। तो इसकी शुरुआत करने से पहले कंसल्टेंसी लेना ज़रूरी है कि आपको क्या करना है, कितना करना है, किसके लिए करना है और कब तक करना है। इन चार सवालों का जवाब आपके पास होना चाहिए, तभी इंग्लिश पढ़ने लिखने की शुरुआत करनी चाहिए। आपका जो भी लेवल है उस लेवल को समझिए, उस लेवल के हिसाब से बाकी चीज़ों को कीजिए और अपने लेवल की चीज़ों को ही मत करते रहिए, उससे थोड़ा ऊपर भी उठिए। तो मैं भी उससे ऊपर उठने की, थोड़ा और बेहतर करने की कोशिश कर रहा हूँ आप लोगों के लिए, ताकि आप बेसिक से उठकर थोड़ा सा इंटरमीडिएट लेवल पर भी हम पहुँच सकें।
आने वाले दिनों में इसकी कुछ वीडियोस आप लोगों के सामने आएंगी। तो अभी तक इस प्लेलिस्ट में अब चीखना नहीं है, चिल्लाना नहीं है, कमेंट नहीं करने, बार बार कमेंट करते रहते हैं ये करिए ये करिए ये करिए, तो उन सब चीज़ों को छोड़िए और जो भी लिस्ट इसमें से आपको समझ आ रही है, पसंद आ रही है, दो चार वीडियो खोल के देखिए ना, कमेंट करने की किसी से पूछने की क्या ज़रूरत है। दो चार वीडियो खोलिए, अगर आपके समझ में आ रही है। ये लेसन वाइज है 9 वीडियोज़, बिल्कुल ज़ीरो लेवल से एक छोटा बच्चा भी इन सब चीज़ों को कर लेता है। ये जितनी भी चीज़ें हैं ना, ये 5वीं से छठी क्लास के बच्चे ये सब चीज़ें कर लेते हैं, एक प्राइवेट स्कूल के बच्चे, बल्कि इससे अच्छे लेवल पे ही कर लेते हैं वो बच्चे जो समझदार बच्चे होते हैं। और इसी में से ऐसे भी बच्चे हैं, 70% बच्चे ऐसे हैं हमारे प्राइवेट स्कूल में जो ये सब चीज़ें भी नहीं कर पाते, क्योंकि उनकी लर्निंग स्किल नहीं होती, उनकी कोई ट्रेनिंग नहीं होती, उनको कोई अच्छे से पढ़ाने वाला समझाने वाला नहीं होता, उनको वर्ड्स की हिंदी पता नहीं होती, उनको सेंटेंस की प्रैक्टिस नहीं होती, उनको ग्रामर सेक्शन क्लियर नहीं होते। तो ये भी प्रॉब्लम है। ऐसा नहीं है कि प्राइवेट स्कूल के बच्चे भी सब कुछ करते हैं, सब कुछ कर लेते हैं। और प्राइवेट स्कूल का अलग अलग लेवल होता है, 300 वाले स्कूल भी हैं, 500 वाले स्कूल भी हैं और 5000 वाले स्कूल भी हैं। तो 5000 वाले स्कूलों की मैं बात नहीं कर रहा हूँ, उनका तो अच्छी इंग्लिश होती है, उनके अच्छे टीचर्स होते हैं, वो चीज़ें बहुत अच्छे ढंग से कर पाते हैं। लेकिन जो छोटे मोटे स्कूल के बच्चे होते हैं उन्हें इन सब चीज़ों में बहुत प्रॉब्लम होती है। तो अगर आप इंग्लिश की शुरुआत आज करेंगे, कल करेंगे, परसों करेंगे, 10 साल बाद करेंगे, 20 साल बाद करेंगे, ये कॉन्सेप्ट सेम टू सेम रहेंगे, ये कॉन्सेप्ट्स नहीं बदलने वाले, यही चीज़ सिखाई जाएगी। नाउन नाउन होता है, नाउन नाउन ही रहेगा, वर्ब वर्ब होता है, वर्ब वर्ब ही रहेगा, लेकिन इनके basic concept same to same है। वर्ब की first form, second form, third form, I N G form, E S form, ये सब सेम टू सेम रहेगी, ये सब कभी नहीं बदलता, ना पहले बदला है ना अब बदला है, कुछ कुछ रूल्स बदलते रहते हैं। तो बेसिक सेम टू सेम रहेगा। शुरू से आइए, चीज़ों को देखिए। एक और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, सर हमें इंग्लिश सीखने के लिए हिंदी सीखना ज़रूरी है? अगर आप इंग्लिश सीख रहे हैं तो आपको इंग्लिश सीखना ज़रूरी है। अगर आप इंग्लिश सीखना चाहते हैं और पहले से थोड़ा बहुत आपको आता है तो उसके लिए हिंदी का आना कोई ज़रूरी नहीं है। हाँ, हिंदी के भावों को समझना ज़रूरी है कि क्या भाव है, क्या कहा जा रहा है, क्या कहना चाह रहा है, ये चीज़ें समझना ज़रूरी है, लेकिन हिंदी आना ये ज़रूरी नहीं है। और अगर आप अच्छे लेवल की इंग्लिश सीखना चाहते हैं तो मैं यही कहूँगा, इंग्लिश की वीडियोस इंग्लिश में ही देखें, इंग्लिश की वीडियो इंग्लिश को अपने चारों तरफ रख लें, बातचीत करें लोगों से तो टूटी फूटी इंग्लिश में, इंग्लिश मूवीज़ देख रहे हैं तो इंग्लिश में देखिए, अगर प्रैक्टिस कर रहे हैं, बुक पढ़ रहे हैं तो इंग्लिश में पढ़िए। अगर किसी चीज़ को आप सुन रहे हैं, यूट्यूब वीडियोस देख रहे हैं और वो इंग्लिश में अवेलेबल है तो इंग्लिश में ही उन चीज़ों को करिए। एडवांस लेवल के ये टिप्स हैं। बेसिक लेवल पे तो आपको हिंदी में ही सीखना पड़ेगा समझ बढ़ाने के लिए, और एक बार समझ बढ़ गई तो आप अपने आप आगे बढ़ते रहते हैं। एक बार समझ बढ़ना, चीज़ों का कॉन्सेप्ट समझ आना, बेसिक लेवल पे चीज़ों को समझ पाना, ये मुश्किल होता है। जब ये चीज़ें कवर हो जाती है उसके बाद तो आपको जैसे बहाया जाएगा वैसे बह जाएंगे, जैसे टीचर द्वारा सिखाया जाएगा वैसे आप प्रैक्टिस कर करके आगे बढ़ जाएंगे। और प्रैक्टिस एक दिन, दो दिन, 10 दिन की नहीं होती, महीनों की होती है। जब आप महीनों किसी चीज़ की प्रैक्टिस करेंगे तब आपको सफलता मिलेगी। और ये मैं नहीं, पूरी दुनिया कहती है कि किसी भी चीज़ को आप बहुत अच्छे तरीके से कर सकते हैं अगर उसका अभ्यास करते हैं। अगर कोई आपसे अच्छा है, इसका मतलब है उसने आपसे अधिक अभ्यास किया है, उन चीज़ों की प्रैक्टिस की है, और अगर आप उससे अधिक अभ्यास कर लेंगे तो आप उससे बेहतर हो जाएंगे। इसी के साथ मैं इस वीडियो का अंत करता हूँ। और अगर आपको शुरू से हिंदी सीखना है, हिंदी की मात्राएँ सीखनी है, तो आप हमारे AMT classes channel पर जा सकते हैं। अगर यहीं पर आप चैनल्स में जाएंगे तो शायद हमारा AMT classes channel भी मिल जाएगा आपको। ये AMT classes channel है, एक लाख सब्सक्राइबर होने वाले हैं, पैंतालीस हज़ार के लगभग हमारे सब्सक्राइबर हुए हैं इस चैनल पर।
जय हिंद दोस्तों, मैं Aditya Mohan Thakur हिंदी प्रेमी आपका इस AMT classes पर स्वागत करता हूँ।
तो यहाँ पर भी आप जा सकते हैं।
यहाँ पर हम बेसिक हिंदी पढ़ना लिखना सीखते हैं।
इसकी प्लेलिस्ट में भी साठ वीडियो की सीरीज़ का हमने पूरा कोर्स बनाया हुआ है, जिसमें हिंदी की सारी मात्राएँ हमने कराई हुई है। ये अगर आप learn Hindi with AMT classes YouTube पर लिखेंगे तो ये सत्तर वीडियो हैं लगभग, लेकिन साठ वीडियो का कोर्स है। ये सारी चीज़ें आपको मिल जाएगी। हिंदी की मात्राओं से रिलेटेड सभी चीज़ें हमने कराई हुई है। बेसिक मैथ, बेसिक हिंदी और बेसिक इंग्लिश को लेकर अभी तक हम चल रहे हैं और इन्हीं के लिए हम अभी काम कर रहे हैं। तो ये आप देख रहे होंगे, ये हमारा AsaanHai With Aditya चैनल है और इसकी प्लेलिस्ट में बेसिक मैथ की भी बहुत प्रॉब्लम आती है लोगों की, तो इस सीरीज़ को भी हम आगे बढ़ाएंगे धीरे धीरे, पूरा फोकस करके आप लोगों के लिए वीडियोस बनाएंगे। आप लोग भी हमारे चैनल का ध्यान रखें, वीडियोस को देखिए, शेयर करिए अपने उन दोस्तों के साथ जिनकी इंग्लिश बहुत कमज़ोर है। और यही चीज़ें हर किसी के पेड कोर्सेज़ में भी कराई जाती है। पेड क्लासेस में भी, कोचिंग पे भी जाएंगे तो यही सब चीज़ें कराएंगे। कराने का ढंग थोड़ा अलग होगा, कराने का वे थोड़ा अलग होगा, थोड़े अच्छे तरीके से कराएंगे वो, थोड़ा साफ़ सुथरे बोलेंगे वो, थोड़ा साफ़ सुथरे कपड़ों में होंगे, लेकिन पढ़ाएंगे यही, ठीक है। तो यूट्यूब के फ्री माध्यम के द्वारा आप ये सभी चीज़ें कर सकते हैं। मैं भी आप लोगों की सेवा कर पा रहा हूँ और कुछ आप लोगों की मदद से कुछ पैसे भी मैं कमा पा रहा हूँ, बना पा रहा हूँ। तो इस सभी के लिए आप लोगों के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आप किसी दूसरे के लिए करेंगे तो आपको भी ज़रूर फ़ायदा होगा और इसका एग्जाम्पल ये चैनल है। जो भी आपके पास है उस लेवल से शुरू कीजिए, लोगों को सिखाना शुरू कीजिए। अगर आप लोगों को सिखा पाएंगे तो कमा भी पाएंगे। मैं आप लोगों के लिए कुछ कर पा रहा हूँ तभी थोड़ा बहुत अर्न कर पा रहा हूँ, तभी थोड़ा बहुत लोगों को मैं जोड़ पा रहा हूँ। तो इसी तरह सीखते रहें बेसिक एजुकेशन के द्वारा। सभी चीज़ें हमारी फ्री होती है। ऑनलाइन क्लासेस हमारी हिंदी के लिए चलती है, जो अब बंद हो गई हैं, लगभग बहुत कम चलती हैं क्योंकि वो सक्सेसफुल नहीं रहा, ठीक है। और पढ़ाई लिखाई हमेशा से आप किसी के पास जाकर ही करें तो ही अच्छा है, लेकिन ऑनलाइन माध्यम है, ऑनलाइन माध्यम से भी चीज़ों को समझा जा सकता है अगर उससे पहले का स्टेप हमें आता है। सभी स्टेप्स को सीखना थोड़ा मुश्किल है, कराने वाले के लिए भी और करने वाले के लिए भी। तो इसी के साथ मैं इस वीडियो का अंत करता हूँ और आशा करता हूँ मेरी बातों से आप प्रभावित होंगे, चीज़ों को करेंगे, मोटिवेटेड होंगे और अच्छे से सभी अभ्यास करके अपने आप को आगे बढ़ाएंगे। जय हिंद, जय भारत। सीखते रहें, आगे बढ़ते रहें।